अस्सलाम वालेकुम जी, आज हम आपके लिए लेके आए हैं jhat patt pakora mix recipe, जिसमें हम pakora mix रेडी करके रख लेंगे और अपनी सहूलत के हिसाब से पकौड़े आप जब दिल चाहे रेडी कर सकते हैं। ख़ास तौर पे माह रमज़ान में इससे बहुत ज़्यादा सहूलत हो जाती है कि आपको बहुत ज़्यादा डिफरेंट चीज़ें इकट्ठी नहीं करनी पड़ती। जैसे आप अपना नॉर्मल बेसन घोलेंगे और अपनी ज़रूरत के मुताबिक पकौड़े तल लेंगे। तो आए अपनी रेसिपी की तरफ चलते हैं। इसके लिए हमें जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए होंगे उसमें सबसे पहले है बेसन आधा किलो, इसके साथ सूखा कुटा धनिया चार टेबलस्पून, सूखा पुदीना तीन टेबलस्पून, भुना कुटा ज़ीरा तीन टेबलस्पून, कुटी अजवाइन वन एंड हाफ टीस्पून, लाल मिर्च पाउडर हस्ब ज़ायका मैं यहाँ पे तीन टेबलस्पून डालूँगी, कुटी लाल मिर्च तीन टेबलस्पून या हस्ब ज़ायका, नमक हस्ब ज़ायका मैं ढाई टेबलस्पून नमक के डालूँगी। इसके साथ ही सूखा अनारदाना कुटा हुआ या पिसा हुआ आपकी चॉइस है तीन टेबलस्पून। अब इन तमाम अज्जा को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मैंने इसमें बेकिंग पाउडर शामिल नहीं किया क्योंकि क्योंकि मैं अपने पकौड़ों में नहीं डालती, लेकिन अगर आप डालते हैं तो इस पॉइंट पे आप इसमें बेकिंग पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। अब ये तमाम चीज़ें मिक्स हो गई हैं। हम एक एयर टाइट कंटेनर लेकर ये तमाम जो बेसन है उसमें डाल देंगे। इस pakora mix को हम आराम से एक महीने तक इस्तेमाल कर सकते हैं। ये हमारा मिक्सअप रेडी है। बस एक चीज़ का ख़याल रखेंगे कि जब भी इसमें से बेसन निकालेंगे चम्मच बिल्कुल ड्राई होना चाहिए, क्योंकि अगर गीला चम्मच इसमें जाएगा तो हमारा ये pakora mix ख़राब हो जाएगा। तो उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।